हेलो एवरीवन, तो आज का हमारा टॉपिक है Mauryan Empire. तो इस वीडियो में हम लोग क्या जानेंगे वो मैं आपको सबसे पहले बता देता हूँ। जैसा कि हम लोग जानते हैं, Mauryan Empire के जो फाउंडर थे Chandragupta Maurya, बहुत फेमस थे। उनके बेटा बिंदुसारा, उनके टीचर चाणक्य, तो इन सब के बारे में जानेंगे। आफ्टर डैट जानेंगे स्टूपास क्या होता है, बिहारास क्या होता है, एडिक्ट्स क्या होता है, देन इसके आर्कियोलॉजिकल सोर्सेस क्या हैं, Mauryan Empire के बारे में जो भी इंफॉर्मेशन मिला है कहाँ से मिला है वो जान लेंगे। देन Mauryan Empire कहाँ से कहाँ तक एक्सटेंड हुआ है ये सब जानेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। Mauryan Empire, मैं आपको बता दूं, ये इंडियन subcontinent में सबसे पहला एम्पायर था जो इतना बड़ा था और एक कॉमन रूलर के अंदर में रूल किया जाता था। वो कॉमन रूलर कौन थे? Chandragupta Maurya, ठीक है, इसके फाउंडर थे। और इनके जो ग्रैंडसन थे, जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं, Ashoka, Ashoka इस Mauryan Empire को और ऊंचाई तक लेकर गए थे, न्यू हाइट्स ऑफ ग्लोरी, ठीक है, और हाइट्स तक लेकर गए, इसीलिए और भी ये चंद Mauryan Empire फेमस हुआ। तो आगे जानते हैं अब सोर्सेज। अगर Mauryan Empire, Empire के बारे में कहीं भी आपको दिखे तो वो सब इन्फॉर्मेशन मिला कहाँ, सबसे पहला तो ये सवाल आना चाहिए दिमाग में। तो वो सब इन्फॉर्मेशन आपको मिला है, ये बुक है अर्थशास्त्र बोलकर बुक है, जिसे चाणक्य ने लिखा था 250 BCE में। अगर आप इसके बारे में जानना चाहिएगा इस बुक में क्या था भाई, इस बुक में आपको मिलेगा पॉलिटिक्स एंड गवर्नेंस। उस समय मौर्यन ईरा के टाइम में, मौर्यन ईरा कह लीजिए या Mauryan Empire, ठीक है, ईरा मतलब होता है पीरियड ऑफ टाइम। उस समय Mauryan Empire के समय में कैसा था पॉलिटिक्स एंड गवर्नेंस वो आपको पता चल जाएगा ये बुक से। ये बुक कब लिखा गया था? 250 BCE में। BCE का फुल फॉर्म होता है बिफोर कॉमन ईरा या बिफोर, बिफोर क्रिश्चियन ईरा। अगर इसके बारे में आपको ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं है तो आप आई बटन में जाकर वीडियो देख लीजिए, आपको क्लियर हो जाएगा इसके बारे में डाउट्स। देन आते हैं नेक्स्ट बुक आता है इंडिका। इंडिका को किसने लिखा था? मेगास्थेनिस बोलकर एक आदमी था भाई। कौन था? ग्रीक एम्बेसडर था to the court of Chandragupta Maurya. Chandragupta Maurya जो थे उनके कोर्ट में एक ग्रीक एम्बेसडर था। ग्रीक एम्बेसडर मतलब समझ लो आप, जैसे कि एम्बेसी होती है, हर देश की अपनी एम्बेसी होती है, जैसे कि इंडियन एम्बेसी हर जगह है, उसी तरीके से इंडियन एम्बेसी, तो इंडिया के जो लोग वहाँ रहेंगे, अगर सब, सपोज अमेरिका में इंडियन एम्बेसी है तो वहाँ इंडियन लोग रहेंगे, तो इंडियन जो ऑफिसर वहाँ रहेंगे उसे कहा जाएगा इंडियन एम्बेसडर। तो उसी तरीके से ग्रीक के मेगास्थेनीज आदमी रहते थे Chandragupta Maurya के कोर्ट में, तो इसीलिए इसे ग्रीक एम्बेसडर कहा जाता था। तो ये भी बुक लिखे थे इंडिका। इसमें अगर जानना चाहिएगा इंडिका बुक में था क्या, तो इसमें मिलेगा आपको administrative and socio economic condition, उस समय में इंडिया का क्या था।
एडमिनिस्ट्रेटिव मतलब उस समय ऑफिसर वगैरह जो थे भी, जिसके ऊपर अथॉरिटी थी, वो कैसा काम करते थे। नेक्स्ट सोशियो इकोनॉमी सोशियो मतलब होता है सोसाइटी, इकोनॉमी मतलब पैसा से बात, ठीक है, इकोनॉमी का मतलब होता है पैसा। तो उस समय में सोसाइटी जो थे, लोग जो थे, उनके पास कैसा पैसा था, गरीब थे या बहुत अमीर थे या एवरेज थे, कितना पैसा था, ये सब पता चलता है। ये बुक जानिएगा तो आपको मिल जाएगा। दैट मीन्स वेलनेस, कितना अच्छा उस समय का सोसाइटी था। डन। तो आगे बढ़ते हैं अब। और बुक अगर जानना चाहिएगा आप तो दो श्रीलंकन बुक्स है, दीपावंसा एंड महावंसा। अगर इस बुक को आप पढ़ते हैं तो इसमें आपको पता चलेगा Ashoka जो थे बुद्धिज़्म को श्रीलंका में जाकर फैलाए थे। श्रीलंका अगर जाइएगा तो वहाँ बुद्धिज़्म कल्चर आपको मिलेगा बहुत, ठीक है। अगर बुद्धिज़्म के बारे में वीडियो देखना है तो आई बटन में भी आप जाकर देख सकते हैं। तो इस वीडियो में, इस बुक में आपको मिलेगा बुद्धिज़्म श्रीलंका में कैसे फैलाए थे Ashoka, उसके बारे में इंफॉर्मेशन मिलेगा। नेक्स्ट बुक आपको ये है पनिनीज अष्टाध्यायी, ठीक है, ये सब प्रोनाउंस आप कर लेना। कैसा बुक है भाई, ये संस्कृत ग्रामर के ऊपर है। नेक्स्ट पिंगला चंदा शास्त्र, ये कैसा बुक है, संस्कृत राइमिंग पैटर्न है, एक तरह का राइमिंग बुक कह सकते हैं, ये बुक है। तो आपको पता चलेगा उस समय में आर्ट एंड आर्किटेक्चर, आर्किटेक्चर तो नहीं, आर्ट कैसा था ये जान जाएंगे हम लोग, ठीक है। ये सब तो कला हुआ ना, एक राइमिंग लिखना ये सब। देन बुद्धिस्ट लिटरेचर अगर आप जानना चाहिएगा तो एक जटाका टेल्स बोलकर बुक है, उसमें आपको बुद्धिस्ट, बुद्धिज्म से ये बुद्धिज़्म जो है धर्म, उससे रिलेटेड बहुत मिलेगा। Ashoka की वजह से बुद्धिज़्म और Mauryan Empire जो है इसमें एक गहरा रिलेशन बन गया है, इसीलिए आपको हर जगह मिलेगा बुद्धिज़्म Mauryan Empire में, ठीक है। तो कंफ्यूज नहीं होइएगा। आइए अब यहाँ पे जटाका टेल्स को किसने लिखा था, आर्या सूरा ने लिखा था। इसको भी पढ़िएगा तो आपको मौर्यन एज के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन मिलेगा। डन। तो ये सब था। अब आगे बढ़ते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट। तो अब जानते हैं आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज के बारे में। इसके पहले हम लोगों ने जाना था literary, that means book, bookish क्या क्या सोर्सेज है वो इसमें जानेंगे। आर्कियोलॉजिक, आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज क्या है, जैसे कि Ashoka जो थे बहुत सारे एडिक्ट्स बनाए थे, ठीक है, बनाए नहीं थे, बनवाए थे, ओके, बहुत सारे बनवाए थे किस लिए, बुद्धिज़्म को फैलाने के लिए। एडिक्ट्स क्या होता है, बड़ा बड़ा पत्थर पे कुछ लिखवाना, रूल्स एंड रेगुलेशन एनीथिंग, कुछ भी लिखवाना, उसको कहते हैं एडिक्ट्स। तो Ashoka बहुत सारा बनवाए थे उस समय में, आज से 2000 साल पहले, तो उसमें आपको बहुत इन्फॉर्मेशन मिलेगा। Next, carving and paintings of the stupas.
सबसे पहले जानिए स्टूपास होता क्या है। स्टूपास मतलब पहले के जो नन्स थे, मंक्स हो गए, ऋषि, ये सब, वो ध्यान करने के लिए, मेडिटेशन करने के लिए स्टूपास बना था। Ashoka ने बनवाया था, ठीक है भाई। यहाँ जाइए, जो ऋषि वगैरह हैं, जाइए वहाँ ध्यान कीजिए, मेडिटेशन कीजिए, स्टूपास इसलिए था। नेक्स्ट, बिहारास बनवाया था। बिहारास किस लिए था? मंक्स और नन्स के लिए शेल्टर के लिए, रहने की जगह थी। तो इस ये सब जो बनवाए स्टूपास और बिहारस, तो इसके ऊपर बहुत सारा पेंटिंग्स भी बनाया गया। पहले के जो भी आपको आर्किटेक्चर मिलेंगे, बिल्डिंग्स वगैरह, उसमें बहुत सारा पेंटिंग्स रहेगा, कार्विंग मतलब डिज़ाइंस रहता है। तो इससे आपको पता चलेगा मौर्यन एज के टाइम में, मौर्यन ईरा के टाइम में, ठीक है, वहाँ का किस तरीके का कल्चर था, art and architecture and all, ठीक है। कॉइन्स, कॉइन्स वेरी इंपॉर्टेंट। उस समय का कॉइन्स को अगर पढ़िएगा आप तो आपको बहुत सारा इन्फॉर्मेशन मिलेगा। तो ये सब कुछ आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज थे Mauryan Empire के बारे में। तो आइए देखते हैं एडिक्ट्स। इस तरीके का एडिक्ट्स होता है, ये देख लीजिए, बड़ा सा पत्थर है, इसमें कुछ कुछ लिखा हुआ है उस समय के लैंग्वेज में। डन, इसको एडिक्ट्स कहते हैं। नेक्स्ट, यह है स्टूपाज। ये जो दिख रहा है ये स्टूपाज है, इसमें कार्विंग एंड पेंटिंग्स किया हुआ है। इसी में नन्स और मंक्स जो थे मेडिटेशन करते थे। ये है बिहारास, ये वाला इस शेल्टर था भाई, रहने की जगह थी उन लोगों की। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। तो अब जानते हैं Chandragupta Maurya के बारे में। Chandragupta कौन थे? Chandragupta जो थे एक मौर्य क्लैन, क्लैन मतलब ग्रुप समझ लीजिए, ट्राइब समझ लीजिए, इससे बिलोंग करते थे। और ये कैसे थे, हिस्टोरियंस कहते हैं ये जो थे बहुत ही एम्बिशियस यंग मैन थे, बड़े-बड़े सपने थे। क्या सपने थे मालूम? मगधा, किंग ऑफ मगधा बनना चाहते थे ये। मगधा जगह का नाम है, बिहार में है, ठीक है। तो उस समय ये Chandragupta Maurya king of Magadha बनना चाहते थे, इनका इतना बड़ा सपना था। और इनको इस सपने में हेल्प करने के लिए इनके जो टीचर बने, चाणक्य बने। चाणक्य कौन थे वो जानेंगे, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ देखिए Mauryan Empire का कहाँ से कहाँ फैला हुआ था वो देख रहे हैं हम लोग। अगर देखना चाहिए तो यहाँ देख लीजिए, कांधार यहाँ से लेकर वेस्ट से लेकर आपको ईस्ट में यहाँ तक पूरा आएगा, साउथ में यहाँ तक चले जाइए, ठीक है। ये सब नाम है, आप देख सकते हैं। तो इतना बड़ा एरिया इंडिया के बाहर भी, अभी जो इंडिया का मैप है उससे बाहर भी पूरे को कैप्चर किया हुआ था ये Mauryan Empire. आगे बढ़ते हैं।
चंद चाणक्य के बारे में जानते हैं। अब जानिए चाणक्य के बारे में। चाणक्य जो थे लर्नेड मैन थे, बहुत ही जानकार थे, पढ़े लिखे थे, well versed in politics and statecraft. Politics में बहुत अच्छे थे। स्टेट क्राफ्ट मीन्स स्टेट जो अपने इंडिया में है ना स्टेट, 29 स्टेट, तो ये सब स्टेट कैसे बनता है, स्टेट क्राफ्ट में बहुत अच्छे थे ये। ये कहाँ से पढ़े थे पता है? यूनिवर्सिटी ऑफ तक्षशिला से पढ़े थे। ये यूनिवर्सिटी ऑफ तक्षशिला आपको अभी है पाकिस्तान में, पार्टीशन के बाद उस पार्ट में चला गया। अभी मैप में हम लोग देखे थे उस पूरे पार्ट में Mauryan Empire का कब्जा था, तो वहाँ से पढ़े हुए थे चाणक्य। वो सब पहले इंडिया में आता था। Next, apart from being great scholar, scholar थे, टीचर थे, चाणक्य जो थे पॉलिटिकल विजडम दिए, बहुत अच्छे थे पॉलिटिकली, बहुत चाणक्य थे, आप जानते होंगे ये सब। नेक्स्ट, ये एज अ मिनिस्टर थे, कहाँ थे? नंदा किंग के पास, नंदा डायनेस्टी कहते हैं, ठीक है, नंदा डायनेस्टी, नंदा किंग उस समय के कौन थे? धनानंदा थे। मगधा में पहले Mauryan Empire से पहले किसका राज था? नंदा डायनेस्टी का था, उसके राजा थे धनानंदा, ठीक है। तो एक बार हुआ क्या, धनानंदा ने चाणक्य को ह्यूमिलेट किया, सब लोगों के सामने बहुत बेइज्जत किया, भला बुरा कहा। तो उस समय से चाणक्य जो थे एनिमी बन गए नंदा किंग के। वो सोच लिए भैया इस पूरे नंदा डायनेस्टी को बर्बाद करके रखना है। तो ये अपना एक चांस में ही थे और इनको मिल गया चंद्रगुप्ता। चंद्रगुप्ता का जो एम्बिशियस यंग मैन वाला चेहरा था, बहुत बड़ा बड़ा सपना था, ये देखे, और बहुत चंद्रगुप्ता इंटेलिजेंट भी थे। तो ये देखकर चाणक्य बोले अब तो बदला मैं पूरा करूँगा, इस यंग मैन को मैं ट्रेन करूँगा और राजा बनाऊँगा यहाँ का। तो इस तरीके से आगे प्रोसीड हुआ हर कुछ। ये जो आप चाणक्य का सुने अभी ह्यूमिलेशन का, ये पद्मावत फिल्म है, उसमें अगर देखिएगा तो उसमें आपको पता चलेगा, इसी टाइप का थोड़ा बहुत दिया हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट, यहाँ देखिए, यही है तक्षशिला। अभी ये इंडिया से पार्ट में तो नहीं है, इंडिया के पार्ट में नहीं है, इंडिया से अलग है, तो यहीं पे है, पाकिस्तान में है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अभी जैसा कि हम लोग जाने, तो फिर चंद्रगुप्ता ने किया क्या, ये हमारे चाणक्य ने चंद्रगुप्ता को पॉलिटिक्स एंड वॉरफेयर में बहुत ट्रेनिंग देना स्टार्ट किया। भाई लड़ाई कैसे करते हैं, वॉर कैसे करते हैं, पॉलिटिक्स कैसे करते हैं, ये सब सिखाना शुरू किया। फिर चंद्रगुप्ता और चाणक्य धीरे धीरे क्या किए, मगधा को कॉन्क्वेस्ट मतलब होता है कब्जा करना, तो उससे पहले क्या करेंगे भाई? Attacking the outer parts of the Nanda kingdom. तो नंदा किंगडम के जो चारों तरफ था छोटा छोटा किंगडम, उन सबको अटैक करके वो सबको जीते। धीरे धीरे वो हुआ। फिर क्या क्या जीते थे वो देखिए, कॉन्कर्ड मतलब होता है जीतना। पंजाब हो गया, मालवा हो गया, सौराष्ट्र, फाइनली पतालीपुत्रा। पतालीपुत्रा क्या था? उस समय का नंदा डायनेस्टी का कैपिटल था। तो लास्ट में इसको भी जीत गए। तो पूरा नंदा डायनेस्टी जीत के यहाँ देखिए आप, about three two one B C में। तो ऐसे करते करते धीरे धीरे नंदा डायनेस्टी को भी ये कब्जा में ले लिए। इससे एक बार इनको हेल्प मिला किससे, आपको पता होगा, अलेक्जेंडर, जो अलेक्जेंडर द ग्रेट जिसे कहते हैं, ठीक है, वो भी इंडिया आया था इंडिया को कब्जा करने के लिए, लेकिन कर नहीं पाया था या कुछ रीज़न से पीछे चला गया था। बहुत सारे हिस्टोरियंस की अलग-अलग रीज़न है। तो इंडस रिवर तक आ गया था अलेक्जेंडर, वहाँ का जीत गया था वहाँ के एरिया को, ठीक है, और फिर वापस चला गया था। तो अलेक्जेंडर ने क्या किया था, जीतने के बाद वहाँ का एक ऑफिसर अपना लाके रख दिया और बोला तुम रूल करो पूरे ऊपर, तो करता था। तो इससे हुआ क्या, तो नंदा डायनेस्टी पहले से ही कमज़ोर हुआ, चंद्रगुप्ता ने अटैक करके थे अगल बगल में, और अलेक्जेंडर भी आकर अटैक कर दिया, तो नंदा डायनेस्टी ऐसे ही कमज़ोर हो गया और चंद्रगुप्ता को आसानी हुआ नंदा डायनेस्टी को हराने में। तो ये सब आपको दिया हुआ है पूरा। अलेक्जेंडर यहाँ देखिए, अलेक्जेंडर का जगह ये वाला है, यहाँ पे है। तक्षशिला यहाँ दिया हुआ है। पतालीपुत्रा अगर देखना चाहिएगा तो ये है आपका, यहाँ पे पतालीपुत्रा, यहाँ पे अलेक्जेंडर ऑन द इंडस, ये कब्जा करके था ये जगह, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब वो जो अलेक्जेंडर जगह जीत कर था और उसके जो ऑफिसर थे जो वहाँ रूल करते थे, उनका नाम था ये सेलुकस निकेटर, ये नाम के जनरल थे जो रूल करते थे वहाँ। तो अलेक्जेंडर चंद्रगुप्ता ने क्या किया, उस भी एरिया को जाकर कैप्चर कर लिया, उसे भी हराकर अलेक्जेंडर का जो एरिया था उसको अपने अंडर में कर लिया। बट यहाँ देखिए ये क्या हुआ, ये जो जनरल था फिर से चंद्रगुप्ता के ऊपर अटैक किया और फिर चंद्रगुप्ता ने फिर इसे हरा दिया, और हराने के बाद इसे बोला तुम खामा खा आए हो मुझ पे अटैक करने, तो जो भी खर्चा हुआ है टैक्स पे करो मुझे, जो भी अटैक किए हो नुकसान हुआ है वो सबका टैक्स पे कीजिए। तो ऐसा ही हुआ, वो टैक्स पे किया। आफ्टर दैट मौर्यन और ग्रीक के बीच में क्या हुआ? पीस हो गया, शांति हो गई, ये लड़ाई झगड़ा ख़त्म हो गया। तो ग्रीक ने बोला ठीक है भाई, अब हम लोग के बीच में पीस हो गया है, तो मेरा एक ऑफिसर आप अपने कोर्ट में रखो। चंद्रगुप्ता को दे दिया। तो ग्रीक जो भेजा मेगास्थेनिस को, अभी जो मेधा मेगास्थेनिस इंडिका बुक लिखा है इसी ने, एज एन एम्बेसडर, एम्बेसडर का मतलब आपको बता चुका हूँ मैं, ठीक है। Next at Pataliputra, Pataliputra capital बना था चंद्रगुप्ता का, ठीक है, Mauryan Empire का कह सकते हैं कैपिटल बना था पाटलिपुत्रा। पाटलिपुत्रा को पहले मतलब अभी पटना कहते हैं, पहले उसका नाम था पाटलिपुत्रा, बिहार में पड़ता है। ओके, अब जानिए बाई 300 बीसी, यहाँ देखिए 305 बीसी, उसके बाद 300 बीसी कम होता जा रहा है, ऐसे होते होते 1 बीसी में आ, आ जाएगा, 1 सीई में आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से फिर बढ़ेगा 2 सीई 3 सीई। तो यहाँ देखिए Mauryan Empire जो था हिंदू कुश इन द वेस्ट यहाँ फैला हुआ था, वेस्ट में हिंदू कुश तक फैला हुआ था, इन द ईस्ट में बंगाल तक फैला हुआ था, from the Himalayas in the north से लेकर हिमालय से लेकर नॉर्थ में पूरा रिवर नर्मदा साउथ तक फैला हुआ था, यहाँ तक। देन इसका एक्सटेंशन समझ आया आपको Mauryan Empire का। आफ्टर दैट चंद्रगुप्ता ने क्या किया, चाणक्य जो इनके गुरु थे इनको प्राइम मिनिस्टर बना दिया पूरे एम्पायर का। ये तो किंग थे चंद्रगुप्ता, और चाणक्य को प्राइम मिनिस्टर बना दिया। देन आगे जानते हैं, ये है मौर्यन डायनेस्टी, इस तरीके से फैला हुआ है, यहाँ हिंदू कुश तक, ये बंगाल तक, यहाँ देखिए ये पाटलिपुत्रा है कैपिटल, यहाँ बंगाल तक, यहाँ हिंदू कुश तक जाएगा, ये हिमालय से लेकर ये साउथ नर्मदा रिवर तक, इतना बड़ा पूरा Mauryan Empire के अंडर में था। डन, आगे बढ़ते हैं, बिंदुसारा के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। बिंदुसारा जैसा कि हम लोग जानते हैं चंद्रगुप्ता के बेटे थे। चंद्रगुप्ता जो थे 25 इयर्स तक पूरा रूल किए थे चंद्रगुप्त ये Mauryan Empire के ऊपर। इनके सन Bindusara succeeded him around 297 BCE में ये गद्दी पे बैठे, ठीक है, Mauryan Empire के। फिर ये क्या किया पता है, ही conquered Deccan up to Mysore. Deccan Mysore ये पूरा कब्जा किए। कॉन्कर्ड मतलब होता है जीतना, ठीक है। Only the region of Kalinga, Odisha हो गया, ये जो रीजन कलिंगा था इसे छोड़कर और किंगडम ऑफ एक्सट्रीम साउथ एकदम नीचे की तरफ साउथ में चले जाइएगा, इसको छोड़कर बाकी सब Mauryan Empire के अंदर में आता था, ठीक है। बिंदुसारा भी जो थे अच्छे से ही रूल किए 25 साल तक। उसके बाद बिंदुसारा के बेटा आए Ashoka, मतलब Chandragupta Maurya के पोते। फिर इसे Mauryan Empire को आगे लेकर गए।
तो चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ देखिए अब, ये है मैसूर, ठीक है, यहाँ तक फैला कर थे बिंदुसारा यहाँ पे, ठीक है। तो ये मैप है मैसूर देखने के लिए, तो यहाँ से यहाँ तक फैला हुआ था। तो होप आपको समझ आया होगा शॉर्ट में Mauryan Empire के बारे में। हम लोग बिंदुसारा, चाणक्य और चंद्रगुप्ता के बारे में तो जान गए, अब जानेंगे नेक्स्ट वीडियो में Ashoka के बारे में, ठीक है। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Like, share and subscribe the channel. Bye.